बच्चों, मैं आज आपको रंगोली बनाना सिखाने जा रही हूँ। उसके लिए आपको इस प्रकार की कुछ सामग्री की आवश्यकता होगी। जो भी आपके पास उपलब्ध है, आप उनसे भी कर सकते हैं। रंग भी आपकी पसंद के होंगे और डिज़ाइन भी आपकी पसंद की होगी। हम बस कुछ आपको तरीके बता रहे हैं कि किस प्रकार से आसानी से आप बना सकते हैं। ये देखिए, दहलीज जो होती है उस पर बनाने के लिए मैं आपको कुछ डिज़ाइन बता रही हूँ। दहलीज की दोनों साइड मैंने आउटलाइन दी है और ये देखिए, जो आपका ग्लू की डब्बी होती है उसको मैंने एक टूल की तरह यूज़ किया है। आप चाहे तो सॉस बॉटल जो खाली हो जाती है या इस प्रकार की कोई भी डब्बी का यूज़ कर सकते। देखिए किस प्रकार से एक मैंने सीढ़ी लगा दी और जो लाइन बनाई है उसके सहारे इस प्रकार से आपको थोड़ा थोड़ा करके इस प्रकार की बूंदी डालें और चलनी से कलर फिल कर दे। छोटे बच्चों के लिए भी बनाना बहुत आसान है। पालक महोदय को थोड़ा सा सहयोग करना होगा बूंदी बनाने में और साथ ही बच्चों से हम जैसे करते हैं वैसा ही साथ में करने को कहें। थोड़ा वो बिगाड़ सकते हैं, परंतु इसी प्रकार से वो सीखेंगे और उन्हें अति उत्साह इन चीज़ों का होता है। तो आप इस तरह से बच्चों से करने को कहें और आप जहाँ कलर डालना हो वहाँ आप डालें। इस तरह आपके और बच्चों के सहयोग से बड़ा सुंदर रंगोली बन सकती है। और दरवाजे वाला जो यह पट्टी में बना के बता रही हूँ, इस टाइप से आप कहीं और भी डिज़ाइन बना सकती हैं, जिससे ये जो आपने बूंदकी डाली है इसमें बच्चों से कहें तो आप फिंगर आराम से वो अच्छे से खुशी खुशी डालेंगे और आप उसकी बूंदकी के सहारे ही आप उनको छोटे छोटे कार्य बता सकते हैं। देखें इस प्रकार से बच्चों को फिर इस प्रकार से उंगली से क्वेश्चन मार्क बनाने को कहें तो शंख की आकृति बन जाती है। तो आपने देखा ये बहुत सरल तरीका है रंगोली बनाने का, जिसमें बहुत ज़्यादा बारीक लाइन चलाने का झंझट भी नहीं होता और बच्चे भी खुशी-खुशी आपके साथ करते हैं। तो यह रहा हमारा दरवाजे का जो स्वागत पट्टी। आप इसे चाहें तो और भी इस तरह कई डिज़ाइन इसमें जोड़ के बना सकते हैं। इसके साथ ही सितारे, चमक आदि भी इसमें डालकर सजाया जाता है। तो रात के समय जब दीपक लगता है तो यह सारे जब चमक होती है बड़ी सुंदर लगती है। तो देखो इस तरह मेरे पास कुछ सितारे पड़े हुए थे तो मैं इन्हें लगा रही हूँ। आप अन्य सामग्री भी यूज़ कर सकते हैं। तो यह सब बच्चों को बड़ा प्यारा लगता है। बच्चों के हाथों से सितारा डलवाएं।
उसके अलावा आप चाहें तो जो फोक होता है, उससे भी कुछ डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो यह देखिए, हमारी स्वागत पट्टी, welcome पट्टी, इस प्रकार से। उसके बाद बच्चों से दीपक जलाकर रखने को कहें। आप दीपक जला के दें, बच्चे जब रखेंगे तो उन्हें बड़ा हर्ष होता है। तो यह देखिए, हमें उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा और बच्चों के सहयोग से आप इस प्रकार का स्वागत द्वार ज़रूर तैयार करेंगे। Thank you.